वहीं azamgarh में जीवित महिला मृत घोषित की गई, परिजनों और प्रधान पर लगाए मिलीभगत का आरोप। तो देखिए, परिवार रजिस्टर में मृत घोषित की थी महिला। इसके साथ ही आपको बता दें कि जमीन हड़पना चाहते हैं परिजन, ये चंपा देवी का कहना है। एस डी एम को भी लिखा था पत्र इसको लेकर, महिला को नहीं मिला इंसाफ, ये कहना है साफ तौर पर उस परिवार का। आपको बता दें कि पिचहत्तर वर्षीय चंपा देवी ने लगाई डी एम से गुहार, डी एम से इंसाफ मिलने की उम्मीद उन्होंने जताई है। इसके साथ ही azamgarh के बरदह थाना का ये पूरा मामला अब आपको बता रहे हैं। तो देखिए, ये एक बेहद गंभीर मामला है जहां एक महिला को मृत घोषित कर दिया गया। परिवार रजिस्टर में मृत घोषित की गई थी महिला, हालांकि जमीन हड़पना चाहते हैं परिजन, ये चंपा देवी का कहना है और इसके तहत ये साजिश रची गई है। हालांकि इस मामले पर अब शिकायत दे दी गई है, क्या कुछ इस मामले पर कार्रवाई की जाएगी वो देखना होगा। लेकिन azamgarh में जीवित महिला मृत घोषित की गई है। आपको बता दें कि परिजनों और प्रधान पर मिलीभगत का आरोप भी लगाया है इस महिला ने। दरअसल परिवार रजिस्टर में मृत घोषित एक महिला की गई जो कि जीवित है और उस महिला का साफ तौर पर कहना है कि जमीन हड़पना चाहते हैं परिजन। जो वो महिला है वो चंपा देवी है। आपको बता दें कि एस डी एम को भी इसको लेकर पत्र लिखा है, महिला को फिलहाल इंसाफ नहीं मिला है, इस तरीके के आरोप लगाए जा रहे हैं। पिचहत्तर साल की चंपा देवी ने डी एम से गुहार लगाई है, डी एम से इंसाफ मिलने की भी उम्मीद उसने जताई है। इसके साथ ही azamgarh के बरदह थाने का ये पूरा मामला आपको बता रहे हैं। तो देखिए, मामला बेहद गंभीर है और लगातार इस महिला ने आरोप भी लगाया है। हालांकि इस मामले पर शिकायत भी दी गई, ये कहा गया उस महिला के द्वारा, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई है। एस डी एम को पत्र लिखा था इस पूरे मामले पर, ये महिला का कहना है, लेकिन अभी तक इंसाफ नहीं मिला।
और मामला हमारा ऐसा है कि हमारे जो हमारा खेत था मैंने बेच दिया। वो लोग हम लोगों को ताबा किया कि मर गई करके। मरी तो नहीं, जिंदी आपके सामने देखती हूँ मैं तो।
कौन कह दिया कि मर गई आप?
आ
कौन कह दिया कि आप मर गए हैं?
कौन?
कौन कहा कि आप मर गई हैं?
पतिराम।
वो पतिराम कौन है?
पतिराम मेरा जेठ का लड़का है।